और यूपी के सीतापूर में एक अस्पताल के अंदर जम कर लाद घूसे चले ये मारपीट अस्पताल के संचालक और बिल्डिंग के माली के बीच हुई लहरपूर कोतवाली शेतरे में सदाकत नाम के शक्स ने अपनी बिल्डिंग में 20,000 रुपे के किराये पर दी हुई मकान के लिए जब किराया लेने के पहुँचा इसमें अस्पताल चलाने वाले किरायादार डॉक्टर सलाम से उसका किराया को लेकर विबाद हो गया आरोप है कि डॉक्टर ने अपने स्टाफ के साथ मिलकर सदाकत को बंदग बना लिया और मारपीट करने लगा सीसी टीवे में साफ दिखा जा सकता है कि किस तरह से डॉक्टर और उसके स्टाफ के लोग मकान मालिक सदाकत किसी तरह से वहां से बचकर बहार निकलता है और अस्पताल के दर्वाजे पर वो ताला लगा देता है अस्पताल में ताला पढ़ने के बाद अस्पताल में भड़ती मरीज़ और उसके तिमारदार में हरकम बचता आता है मारपीट की शिकायत पर लहरपुर कोतवाली के पुलिस मौके पर पहुंचते जिसके बाद ताला खुलवाया जाता है पुलिस अब डॉक्टर और मकान मालिक को अपने साथ कोतवाली लेकर गई है और इस पुरे मामले की चानविन की जा रही है